सो हे गाइस वेलकम बैक टू मैं चैनल होप यार आपसे भी लोग बहुत ही जादा मस्त होंगे जैसे कि आज का आपने टाइटल और थम्नेल देख लिया है अगेन मैं आपको बाइनास के ऐसी तगड़ी लूट बताने वाला हो जिससे आपका 10 डॉलर तक प्रॉफिट हो सकता तो वीडियो में लाज तक बने रहेगा बाकि सबसे पहले मैं आपको बता दू अगर आपने अभी तक हमारे ओफिस्यल टेलीग्राम चनल को जाइन नहीं किया है तो जाके जोइन कर लो जोइन करने से फाइदा क्या होगा क्योंकि देख सकते जो भी लूट आती उसका अप आपका प्रॉफिट बनता आप टेलीग्राम पर चेक कर सकते हो आज ही मैंने बाइनस का गेन प्रूफ दिये यहां पर दू-दू-डॉलर करके दस बार मिला है हमारी यूजर गो ऐसे करके भी मिला है तो इस इवेंट को गलती से भी मिस्मत करना जो उपर से आप यहां पर सप्लाई कितनी है तोटल सप्लाई आप देख सकते हो यहां पर देख सकते हो अरब के एक अरब के करीबन इनकी सप्लाई है जो कि हमारा पर प्रॉफिट कैसे होने वाला सबसे पहले आप ध्यान से देखिए सपोर्टेड रूल में यहां पर बताया गया है इस टेक बीन्ब मतलब USDT stable coin है मतलब कि उसका price ऐसा नहीं है कि आज अगर 80 रुपे है तो कल उसका 60 रुपे हो जागा ऐसा नहीं है तो stable coin में BNB तो हट गया है इसको मान लो इसको नहीं का नाम है ठीक है सेकेंड पर फोकस करो USD, USD क्या USDT ही की तरह है इसका भी stable coin है मतलब इसकी price अगर 80 है तो 80 ही रहेगी stable coin है बढ़ सकती है लेकिन कम नहीं हो सकती है तो आपको कोई भी loss का chances बिल्कुल भी नहीं है profit का chances है यहाँ पर आप देख सकते जो भी supply है यहाँ पर दिखाए गया है आप जितना भी चाहो उतना कर सकते हो जिसना कि आपके पास पड़ा है यहाँ पर simple सा stake पर करना है मतलब कि आपका balance बाइनास में ही पड़ा रहेगा यहाँ पर आपको कोई भी investment नहीं करना है याँ फिर कोई भी आपका loss नहीं होने वाला देखो एक बार as a में आपको दिखावे देता हूँ यहाँ जैसी में stake पर क्लिक करता हूँ यहाँ पर देख सकते हैं मैं maximum पर क्लिक कर देता हूँ 18.80 यहाँ पर मुझे भी USD दिखा रहा है यहाँ पर stake पर simple सा है यहाँ पर मैं कर देता हूँ यहाँ थी के successfully ROY हो चुका है अब देखो बाया चान्स अगर किसी को चाहिए कि नहीं हम तो strike नहीं कर पाएंगे तो क्या कर सकते है मतलब कि जरूरी है क्या जरुरी है और कि जितना है उतना ही करना आपके हिसाब से आपको जितना भी करना है उतना कर सकते हो पचास डॉलर भी कर सकते हो, दस डॉलर भी कर सकते हो, जितना हो, लेकिन आपके हिसाब से आप जितना कर लेना, अब बायचांस माल लो, मैंने एक दो दिन किया, यहाँ पर मुझे जरूद पड़ गी, तो कोई दिक्कत की बात नहीं, यहाँ पर redeem वाला option आपको देखने को मि बता देता हूँ, जैसे मेरे यहाँ पर USDT पड़ा है, तो आपको क्या करना है, नीचे trade वाला option पर क्लिक करना है, उपर यहाँ पर देख सकते है, convert वाला आपका option देखने को मिल जाएगा, सिंपल से है, यहाँ पर देख सकते है, उपर मैं सेलेक्ट कर देता हूँ, यहाँ USDT, नीचे select कर देता हूँ, यहाँ चाहता हूँ, जितना भी मेरे पास पड़ा है, मैं उसको stake पर लगा दू, ताकि मुझे ज्यादा से ज्यादा HFT token मिल पाए, तो HFT token मिलेंगे, तब उसकी price क्या होने वाली, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, देख सकते हैं, यहाँ 22 डॉलर हो चुके easily, यहाँ पर मैं home interface में आके यहाँ उपर से banner को scroll down कर लेता हूँ, simple से यहाँ पर देख सकते है, HFT वाले banner में आ चुके बाकि मैंने आपको सारा information तो बता दिया बस simple सा, आपको यहाँ पर stake करना होता है, यहाँ पर stake क्लिक कर देता हूँ, और यह कितने दि 3 और पड़े हैं, तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, stake पर लगा लेता हूँ, जितना भी है मेरा यहाँ पर मैं maximum करके stake पर लगा लेता हूँ, अभी मैंने लगा लिए अगर by chance मुझे कुछ चाहिए होगा, तो मैं आसे redeem कर लूँगा, कोई charge नहीं लगने बाला, बकि आप आप देख सकते हैं, my reward में अभी 0 HFT दिखा रहा है, total reward भी आप पर 0 HFT है, क्योंकि इनका time लगेगा, कितने दिन आप रखते हैं, उनकी साब से मिलता है, पहले भी मैंने आपको एक run token का बताया था, जिसमें सबको 10 डॉलर का run token किसी को 5 डॉलर का run token मिला था, stake करने के लिए only for hold किया था, हमने तो इसी तरीके से यह है, हमने यहाँ पर stake पर लगा लिए, simple सा बस इतना सा आपको काम करना है, और आपको यहाँ पर reward देखने को मिलेगा, यहाँ पर wallet पर आके देख सकते हैं, अभी मेरे पास नहीं है, लेकिन अगर आपको वापस चाहिए, तो इसी page प यहाँ पर आपको सेल के बटन पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको 100% कर लेना है, और यहाँ पर सेल कर देना है, आपका इंस्टेंट के इस्टेंट यहाँ पर wallet में 10 डॉलर जितना भी आपका token आता है, उतना मिल जाएगा, और बता रहेगी token की price एक डॉलर हो सकती, एक token की आपको साथ तब तक लिए जीन वाने मात्रम खुस रहेगा,